राम राम आज हम श्रीमत भगवत गीता के अध्याए आठ अक्षर ब्रह्मयोग की पुश्पिका देखेंगे पहला फर्स लाइंग देखते हैं ओम त की साथ आदा तत सपूरा दी और ती दोनों चोटी मात्रस को लंबा नहीं कीचना सदीती ओम तत सदीती श्री श्री बड़ा है म के साथ आदा द श्रीमद भग दोनों आक्षर पूरे-पूरे दोनों में आमिक्स करेंगे भग व के साथ आदा द भगवत गीता गी के मत्रा बड़ी श्रीमद भगवत गीता सू थर्ड लाइन में सू के बड़ी मत्रा है लंबा कीचेंगे सूप प में आमिक्स किया है निश के साथ आदा द निशत सू सूप निशत सू ब्रम ब्र ब आधा र पूरा इसके बाद में ह आदा है और म पूरा है तो ब्रह म में आमिक्स करेंगे ब्रह म वी की साथ आदा द विद या विद्या या के साथ अनुस्वार आदा म ब्रह्म विद्यायाम योग गमी अमिक्स करेंगी योग शास्त्रे शा के साथ आदा स शास्त्रे श्री क्री क के नीचे जो मातर है वो है क्री री की मातरा क्री आदा श इसके साथ क्रिश ना के साथ आदा रहे क्रिशनार जुन, जुके मात्रा छोटी लंबा नहीं कीचना, नमिक्स करनें जुन, श्री क्रेशनार जुन, स के उपर बिंदी आदान समवादे अ, की साथ आदा, जो शत्री है, उसमें आदा क, जुड़ेगा अक्षर, क्योंकि शत्री का अर्थ क्या होता है, आदा क, और शर से शर्कौन, पूरा, अ की साथ आदा क, जुड़ा, अक्षर, ब्रह्म, वही चीज़ जो अपने पहले देखी, ब्र, बी, आर, ए, ह, आदा है, म ब्रह्म, योगो, नाम, म में, अमिक्स करेंगे, नाम, इसको आप एक साथ पढ़ेंगे, नामाश्टमो, क्योकि नाम और अश्टमो, यह दो शब्द दोनों मिलके, नामाश्बंो, मोघ के बाद में अवग रहे, मोघ की मातरा को लंबा कीचेंगे, नामाश्टमो ध्यायः ध्याय में अमिक्स करेंगे यह में अक्की मात्रा से विसर्ग को पढ़ेंगे नामाश्टमो ध्यायः पूरी पुष्पिका को एक साथ दो बार बोलेंगे ओम तत्सदिती श्रीमद भगवद गीता सूपनिशत्सु ब्रह्म विध्यायाम योग शास्त्रे श्री कृष्णार्जुन सम्वादे अक्षर ब्रह्मयोगो नामाश्टमो ध्यायः एक बार ओल ओम तत्सदिती श्रीमद भगवद गीता सूपनिशत्सु ब्रह्म विध्यायाम योग शास्त्रे श्री कृष्णार्जुन सम्वादे अक्षर ब्रह्मयोगो नामाश्टमो ध्यायः एक अविनाशी सहज सुखराशी ही नाथ ही मेरे नाथ मैं आपको भूलू नहीं अब इस पुष्पिगा का अर्थ देखेंगे ओम तत्सदिती यानि ओम तत्सदिती इस प्रकार श्रीम ये तीन भगवान के नाम है ओम तत्सद इन भगवान नामों के उच्चारन पूर्वक ब्रह्म विद्या और योग शास्त्र में जो श्री मद भगवद गीतों पर निशद है उस रूप में भगवान श्री कृष्ण और अर्जुन के समवाद में अक्षरे ब्रह्म योग नाम का आठवा अध्याय पूर्ण हुआ अविनाशी सहज सुखराशी ही नाथ ही मेरे नाथ मैं आपको भूलो नहीं ना रहे ना रहे